नमस्कार दोस्तों, S N electrical academy के यूट्यूब चैनल पे आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, हम यूपी ITI instructor में सिलेबस के अकॉर्डिंग आने वाले Employability स्किल और कंप्यूटर के क्वेश्चनों की सीरीज चला रहे थे। इस वीडियो में मैंने Employability स्किल के पार्ट को लिया है और Employability स्किल के पार्ट में स्पेशल पर्यावरण शिक्षा से इस वीडियो में मैंने क्वेश्चन को इंक्लूड किया हुआ है। वीडियो को कंप्लीट वॉच कीजिएगा, इसमें आपको पर्यावरण के अच्छे अच्छे क्वेश्चन यानी प्रीवियस ईयर में आने वाले क्वेश्चनों को ही इसमें इंक्लूड किया हुआ है। इस क्वेश्चन को यूपी instructor में आने की काफ़ी पॉसिबिलिटी है, अच्छे से देखिएगा, कंप्लीट वीडियो वॉच कीजिएगा। पहला जो क्वेश्चन है कि ए क्यू आई से क्या अभिप्राय है। ए क्यू आई जो होता है ये प्रदूषण को रिप्रेजेंट करता है, प्रदूषण को प्रदर्शित करता है। इसका फुल फॉर्म पूछा गया है तो इसका फुल फॉर्म जो होता है एयर क्वालिटी इंडेक्स होता है। ऑप्शन जो ए दिया हुआ है एयरपोर्ट दिया है, यानी ऑप्शन ए गलत हो जाएगा। बी जो है एयर क्वालिटी इंडेक्स, यानी ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है दो नंबर, इसमें कहा जा रहा है कि ओजोन परत में छेद के लिए उत्तरदायी प्रदूषक कौन सा है। सी ओ टू ये नहीं होता है, सी ओ कार्बन मोनो ये नहीं है। प्रदूषण के ये जिम्मेदार हैं लेकिन ओजोन को ज़्यादा क्षति पहुंचाने वाले ये कारक नहीं है। एस ओ टू ये भी नहीं है। सी एफ सी यानी सी एफ सी का फुल फॉर्म जो होता है क्लोरोफ्लोरोकार्बन, ये ओजोन के छेद करने का एक उत्तरदायी कारक है, इसलिए ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, सी एफ सी। ओजोन परत का सूत्र, ओजोन का सूत्र जो होता है ओ थ्री होता है, ये याद रखिएगा। अगला जो क्वेश्चन है ये कि हाल ही में भारत सरकार द्वारा प्रदूषण के अंतर्गत कौन से कानून वापस कानून पास किया गया है। तो ये वाहनों पे लगने वाला नियम है और प्रदूषण को कंट्रोल करने के लिए, जो कि इस समय पर्यावरण का, इस वातावरण का टेम्परेचर काफ़ी बढ़ता जा रहा है, तो ये जो भारत सरकार के द्वारा कानून पास किया गया है ये वाहनों पे लगाया जाने वाला है और इस समय जो है वो बी एस फोर है।
ऑप्शन नंबर डी में दिया हुआ है, जो कि इस समय मार्केट में आपको बी एस फोर, हालांकि इससे अपडेटेड बी एस सिक्स मॉडल की भी गाड़ियां अवेलेबल हो गई हैं। ये B S five, B S four, B S six का मतलब होता है कि इससे जो भी इसके साइलेंसर से धुएं निकलेंगे वो कम से कम प्रदूषण के कारक होंगे। इसलिए ये जो ऑप्शन है B S four D option में दिया हुआ है, इसलिए ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। यही कानून जो है पास किया गया है पर्यावरण प्रदूषण को देखते हुए। अगला जो क्वेश्चन है ये हाल ही में भारत सरकार ने डॉट डॉट वर्षों से अधिक वाहनों पर ग्रीन टैक्स कर लगाने का प्रस्ताव रखा गया है। यदि कोई वाहन आठ साल पुरानी है तो उस वाहन पे ग्रीन टैक्स लगेगा, जो कि ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है एट, यानी एट वर्ष है, इसलिए ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। यदि कोई वाहन एट वर्ष की पहले की है, मतलब आठ वर्ष से कम की है, तो उस पर ये ग्रीन टैक्स नहीं लगेगा, लेकिन जो ही वो वाहन आठ वर्ष से अधिक की पुरानी हो जाए तो उस पर ग्रीन टैक्स लगाया जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है इसमें कहा जा रहा है कि केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड द्वारा रात्रि के दौरान आवासीय क्षेत्रों के लिए प्रस्तावित मानक शोर कितना रखा गया है। तो केंद्रीय प्रदूषण बोर्ड द्वारा मध्यरात्रि में आवासीय क्षेत्रों में, कॉलोनियों में जो प्रदूषण का मानक रखा गया है वो 45 डेसिबल रखा गया है। और ध्वनि का मात्रक होता है ना, वो डेसिबल होता है, डीबी, ये डेसिबल ध्वनि का मात्रक है। और 45 डेसिबल जो है ये स्टैंडर्ड आंकड़ा है, इसको याद रखिएगा, जो कि ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है 45 डेसिबल, इसलिए ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अगला जो नंबर क्वेश्चन है ये है कि चिपको आंदोलन किससे संबंधित है। ये चिपको आंदोलन जो है पर्यावरण संरक्षण से ही संबंधित होता है, जिसमें हम पेड़ पौधों के अध्ययन और उसके द्वारा पर्यावरण को शुद्ध रखने की बात। तो इस चिपको आंदोलन में पर्यावरण संरक्षण यानी पेड़ पौधे की बात की गई है। तो ऑप्शन जो ए है पादप संरक्षण से, ये चिपको आंदोलन जो है पादप संरक्षण से ही संबंधित है, इसलिए ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है ये कि जलवायु परिवर्तन के संबंध में जी एच एस का पूर्ण रूप क्या होता है? तो जी एच जी एस का जो पूर्ण रूप होता है वो ग्रीन हाउस और ये गैस है। ऑप्शन जो ए है ग्रीन हाइड्रोजन गैस नहीं, बी जो है ग्रीन हाउस गैसेस ये भी नहीं होगा, सी जो है ग्रीन हाउस गैसेस, यानी ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, ग्रीन हाउस गैस। इसका फुल फॉर्म आप याद रखिएगा जरूर। अगला जो क्वेश्चन है ये करंट अफेयर से ही है, पर्यावरण से। ये है कि पर्यावरण विश्व पर्यावरण दिवस 2020 के लिए संयुक्त राष्ट्र द्वारा घोषित थीम का नाम क्या था? विश्व पर्यावरण दिवस 2020 में जब संयुक्त राष्ट्र संघ का सम्मेलन हुआ उसमें पर्यावरण संरक्षण के लिए घोषित थीम क्या रखा गया था? तो रखा गया था जैव विविधता। ऑप्शन जो ए है वो उसमें दिया हुआ है जैव विविधता, तो 2020 में यही संयुक्त राष्ट्र द्वारा रखा गया था, इसलिए ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, जैव विविधता। अगला जो क्वेश्चन है इसमें कहा जा रहा है कि पीने योग्य पानी का विसंक्रमण किसे हटाने के लिए किया जाता है? मतलब पानी में जैसे हम ब्लीचिंग पाउडर डालते हैं तो इसके द्वारा उस जल में से किसको हटाया जाता है, निकाला जाता है उस रासायनिक विधि द्वारा। तो दुर्गंध दुर्गंध नहीं होता है, उससे जीवाणुओं को मारा जाता है, जो कि ऑप्शन नंबर बी में दिया हुआ है जीवाणु, इसलिए ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन जो है करंट अफेयर का है और ये अच्छा क्वेश्चन है। भारत में ऐसे कौन सा पहला और एकमात्र राज्य है जहां छत पर बरसात के पानी के संग्रहण ढांचों का निर्माण सभी घरों के लिए अनिवार्य कर दिया गया है? तो ये जो राज्य है भारत का एकमात्र राज्य तमिलनाडु है, जो कि ऑप्शन नंबर बी में दिया हुआ है तमिलनाडु, इसलिए ऑप्शन नंबर बी सही है। बरसात के दिनों में उस स्टेट के सभी के छतों पे उस बरसात के पानी को स्टोर करने के लिए स्ट्रक्चर बनाया गया है या गवर्नमेंट द्वारा अनिवार्य किया गया है बनाने के लिए, तो वो स्टेट तमिलनाडु है और ये भारत का एकमात्र ऐसा करने वाला स्टेट है। अगला जो क्वेश्चन है इसमें कहा जा रहा है कि मनुष्य के लिए निम्नलिखित में कौन सा प्राकृतिक ऊर्जा का सबसे बड़ा स्रोत है? तो मनुष्य के लिए सबसे बड़ा एनर्जी का प्राकृतिक स्रोत जो है वो सूर्य होता है, जो कि ऑप्शन नंबर बी में दिया हुआ है, इसलिए ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, सूर्य। अगला जो क्वेश्चन है, इसमें कहा जा रहा है कि निम्न में कौन सा पर्यावरण संबंधित चिंता का विषय नहीं है? प्लास्टिक की खपत और इस्तेमाल में वृद्धि। प्लास्टिक के खपत और इस्तेमाल में वृद्धि जो है ये चिंता का कारण है, क्योंकि ये मिट्टी और साथ ही साथ इसको जलाने पर ये पर्यावरण को प्रदूषित करता है, तो ये कारण है। बी जो है ग्लोबल वार्मिंग, जो कि हाल के दिनों में आप देख रहे हैं दिन पर दिन इस वायुमंडल का टेम्परेचर बढ़ता जा रहा है, यही ग्लोबल वार्मिंग है। इसको कंट्रोल करना पर्यावरण में ही आता है, तो ये भी एक चिंता का विषय है। सी जो है प्रदूषण स्तर बढ़ना, प्रदूषण स्तर बढ़ेगा तो बीमारियों का एक न्योता होगा, तो ये भी पर्यावरण प्रदूषण चिंता का प्रदूषण का कारण है। ओजोन परत का बढ़ना, ओजोन परत बढ़ेगी तो इस सूर्य से अल्ट्रावायलेट जो किरणें हैं उसका फिल्ट्रेशन अधिक से अधिक होगा, तो सूर्य से कम से कम नुकसान करने वाली गैसें, प्रकाश, लाइट पृथ्वी पर पहुंचेगी। ये तो अच्छी बात है, जो कि पराबैंगनी किरणों को ओजोन परत फिल्ट्रेशन करती है और बढ़ेगी तो ज़्यादा फिल्टर करेगी तो कम हानिकारक पृथ्वी पर पहुंचेगी, जिससे त्वचा संबंधित रोग मानव में कम होंगे। तो ये जो चिंता का कारण ये नहीं है ओजोन परत का बढ़ना, इसलिए ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है, तो दोस्तों इस वीडियो में मैं इतना ही क्वेश्चन को रखता हूँ। वीडियो को आपसे निवेदन है कि लाइक कीजिए और अपने दोस्तों में जो भी instructor की तैयारी करने वाले स्टूडेंट हैं उन तक आप प्लीज़ पहुंचाइए वीडियो को। और यदि आप इस चैनल को नए हैं और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो इस वीडियो में बस इतना ही, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।